Hi guys welcome back to my channel तो आज की रेसिपी हमारी है, बहुत सिंपल सी है एंड मेरी फेवरेट है, मेरी चाय के साथ फेवरेट स्नैक ये है मटर की कचौड़ी। विंटर्स में तो मज़ा ही आ जाता है तो मैं ट्राई करके बताता हूँ कैसी बनी। आप लोग देख सकते हो फिलिंग है इसमें भर भर के। ट्राई करके बताते हैं टेस्ट कैसा है। ये हरी चटनी मैंने डुबा दिया है। अच्छी क्रिस्प है एंड मसाला बहुत मतलब खुल के आ रहा है। तो मैं तो बोलूँगा मस्ट ट्राई आगे देखिए।
सो गाइस सबसे पहले हमने ले लिया एक पैन, उसमें डाल दिया Oil. Oil जाएगा काफ़ी सारा, उसमें आ गया जीरा और थोड़ी Hing भी डल जाएगी। एंड ये ध्यान रखिएगा, चिंता मत करिए, सब कुछ डिस्क्रिप्शन में है स्टेप बाय स्टेप, आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि कोई स्टेप मिस हो गया तो सब कुछ डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको नीचे। एंड ये डाल दिया मटर, और मटर को ढंग से मिक्स कर देंगे और सारे मसालों के साथ भी अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि देखिए ये जो मसाला बन रहा है सारा टेस्ट इसी में है, तो इसमें मसालों में कोई कंजूसी नहीं रहनी चाहिए। ज़्यादा भी मत डाल दीजिएगा कि पता चले टेस्ट ही ख़राब हो गया। बट हाँ, और ये कुक देखिए, इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालेगा, तो कुक ये स्टोव पे ही जितना तेल तेल आपको ज़्यादा भी डालना है तो आपकी मर्ज़ी है, पर ये सिर्फ स्टोव पे कुक होगा बिना पानी के। एंड हम लोग देखिए पर्सनली थोड़ा मैश नहीं करते because खड़ा खड़ा पसंद है हम लोग को मटर, लेकिन आपके ऊपर है, आपको मैश करना है तो मैश भी कर सकते हैं, उससे थोड़ा मटर टूट जाती है। अभी भी देखिए क्योंकि हार्ड, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए। अगेन ये हमने थोड़ा सा चीनी डाला है because हमारे घर पे पर्सनली मीठा का हल्का सा पसंद है। आप ना भी चाहें तो मीठा चीनी नहीं डालें, ऑप्शनल है। एंड मटर का टेस्ट क्योंकि ऑलरेडी हल्का मीठा होता है। और ये जो Dough आप देख रहे हैं, ये Dough हमने ऑलरेडी प्रिपेयर कर रखा था। अगेन इसका प्रोसेस लिखा हुआ है हमने डिस्क्रिप्शन में, सारे Ingredients वगैरह, तो चिंता मत करिए, बहुत सिंपल है। तीन चार Ingredients हैं, मैदा, पानी, Oil, नमक, बस। तो इनको छोटी-छोटी बॉल्स में तोड़ लिया हमने और बॉल्स को flatten आउट किया। ये देखिए आप हाथ से, बेला नहीं है इनको, इनको हाथ से flatten आउट किया है। एंड इसमें फिलिंग करके potli जैसे बना देंगे। देखिए हाथ से flatten आउट करना अच्छा है क्योंकि देखिए कचौड़ी बननी चाहिए एकदम खस्ता, और कचौड़ी मतलब आ, क्योंकि खस्ता ही पसंद है, मतलब देखिए किसी को भी ऐसे वो सौगी सी कचौड़ी नहीं पसंद आएगी, तो खस्ता कचौड़ी एकदम बननी चाहिए, छोटी छोटी पोटलियाँ और एकदम क्यूट लगती है। देखिए ध्यान रखिएगा मसाले की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा ना हो और बहुत कम भी नहीं हो। ज़्यादा इसलिए नहीं क्योंकि वो फिर कचौड़ी टूट जाती है, जब आप फ्राई करेंगे तो टूट जाती है, तो फिर बाहर आ जाता है मसाला। एंड कम भी ना हो क्योंकि फिर टेस्ट ही नहीं आता। ऐसे हमने तीन चार बना लिया और ये ठंडे तेल में जाएगा, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं, मतलब सेमी वार्म एकदम वो Oil होता है ना जिसमें एकदम आ जाता है घुसते ही, तो वो वाला नहीं चाहिए। और ये हमारी कचौड़ी हो गई रेडी, इसको सर्व करिए चटनी के साथ। And thank you for watching.